तो गाइस जिन लोगों का मोबाइल नंबर उनके आधार कार्ड में रजिस्टर्ड है, वो लोग तो अपना e-shram card ओटीपी के ज़रिए आसानी से ही अपने ही मोबाइल से बना सकते हैं। उन्हें कहीं भी अपना e-shram card बनाने के लिए जाने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग को कैसे बनाना है, मैंने लाइव वीडियो में आप लोग को दिखाया है कि कैसे आप क्रिएट कर सकते हो, कैसे ओटीपी आप लोग को देना है, कौन-कौन से डिटेल्स देना है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा वीडियो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उस वीडियो को देख करके आप अपना e-shram card बड़े ही आसानी से बना सकते हो। अब गाइस अब बात कर लेते हैं कि जिनके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो वो लोग कैसे अपना e-shram card बनाएंगे और फिर कहाँ जाना पड़ेगा। तो गाइस चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और शानदार वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे देख ही लिया है, ठीक है। तो गाइस सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं कि e-shram card बनाने के लिए आप लोग को अगर ओटीपी अगर आपके नंबर पे आ जाता है, सबसे पहले आप चेक करो कि आपका मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड में रजिस्टर्ड है या फिर नहीं है, ठीक है। तो गाइस उसके लिए आप लोग को यूट्यूब पे कोई भी वीडियो सर्च करके आप देख लीजिएगा। अगर मान लीजिए अगर ओटीपी आ जा रहा है आपके मोबाइल नंबर पे, आपका मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड में रजिस्टर्ड है, लिंक है, ठीक है, तब तो गाइस आप बड़ी आसानी से अपना आप यूएएन कार्ड यानी e-shram card बना सकते हो, ठीक है। लेकिन गाइस अगर आपका ओटीपी नहीं आ रहा है, ठीक है, आपका मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड में रजिस्टर्ड नहीं है, ठीक है, तो गाइस आप लोग को सी एस ई I D की ज़रूरत पड़ेगी। जी हाँ गाइस, कॉमन सर्विस सेंटर की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो गाइस अगर आपके पास सी एस ई का आईडी नहीं है तो आप लोग क्या कर सकते हो यार, सी एस ई I D के लिए आप लोग के यार, आप लोग अप्लाई तो इतना जल्दी नहीं कर सकते हो, ठीक है। लेकिन हाँ, अगर आपके नियरेस्ट में कोई भी अगर कहीं आपका सी एस सी सेंटर हो, ठीक है, तो आप वहाँ जा करके आप अपना e-shram card बड़ी आसानी से बनवा सकते हो। जगह इस वहाँ पे जाने के लिए आपको कुछ भी ज़रूरत नहीं होगी, बस आप लोग को सिंपल जो भी डिटेल्स है ये आप लोग को ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। और बाद बाकी अपना आप लोग आधार नंबर ये सारी चीज़ें तो आप लोग को ले जाना ही पड़ेगा, आधार कार्ड, ठीक है, जिससे आप वहाँ पे आधार नंबर, अपना डीओबी ये सारी चीज़ें आप वहाँ पे फिल कर सको, ठीक है। साथ में वहाँ पे गाइस बायोमेट्रिक तरीके से होगा, यानी कि आप वहाँ पे थंब आप लोग को लगाना पड़ेगा, ठीक है। आपके जो आधार है वेरिफिकेशन के लिए थंब लगाओगे आप वहाँ पे, इसके बाद जो आपका e-shram card है वो बहुत ही आसानी से बन जाएगा, ठीक है। लेकिन गाइस जो भी डिटेल्स आप लोग ऑनलाइन इसमें मतलब e-shram card की वेबसाइट पे आप लोग डालते हो, सेम टू सेम वही डिटेल्स आप लोग को वहाँ पे भी डालना पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए आप अपना जो भी है एड्रेस प्रूफ और आधार नंबर ये सारी चीज़ें, मतलब कहने का मतलब है कि सारा डिटेल्स आप ले करके वहाँ पे जाएँ, ठीक है, तभी आपका जो e-shram card है बन पाएगा, ठीक है। तो गाइस मैं मेरा मकसद था आज के वीडियो में आप लोग को जानकारी देना कि जिनका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो वो लोग कहाँ पर जा कर के अपना, अ, e-shram card बनाएं, ठीक है। तो मैं आशा करता हूं कि आप लोग को इस वीडियो के जरिए आप लोग को एक हेल्प मिला होगा। तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना यार। हम लोग मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में और नए सॉल्यूशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।